नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC paper leak मामले में पुलिस ने की कार्रवाई। Bihar की 12 से अधिक ट्रेनें तीन महीने तक हुई रद्द। अब पेंशनरों पूरी तरह फ्री में बनवा सकते हैं जीवन प्रमाण पत्र। Pankaj Tripathi ने किया Bihar Pavilion का उद्घाटन। Suryakumar Yadav ने बताया अपनी बेहतरीन फॉर्म का राज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC paper leak मामले में पुलिस ने की कार्रवाई। बीते दिन सोमवार को BPSC paper leak मामले के मास्टरमाइंड आनंद गौरव उर्फ पिंटू यादव के मुंगेर जिला के श्यामपुर गांव स्थित घर की ईओयू के द्वारा कुर्की जब्ती की गई। इस दौरान आरोपी के घर कोतवाली और वासुदेवपुर पुलिस की भी उपस्थिति रही। जानकारी के लिए बता दें कि paper leak मामले में आर्थिक अपराध इकाई पटना के द्वारा पटना थाना में कांड संख्या बीस बटा बाईस दर्ज कर दर्जन भर पदाधिकारी और छात्र को नामजद किया गया था। बताते चले कि कार्रवाई के दौरान आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा आनंद गौरव के घर से कई सामान बरामद किए गए हैं, जिसे फिलहाल पुलिस के द्वारा जब्त कर लिया गया है। Pankaj Tripathi ने किया Bihar Pavilion का उद्घाटन। एक्टर Pankaj Tripathi ने गोवा में 28 नवंबर तक चलने वाले तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के अवसर पर आयोजित फिल्म बाजार में Bihar Pavilion का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने लोगों के बीच कहा कि अगर Bihar की थीम पर सुपरहिट फिल्मों को बनाया जा सकता है तो Bihar में फिल्में क्यों नहीं बन सकती। Bihar में हर फिल्म थीम के लिए शूटिंग साइट मौजूद है। उन्होंने कहा कि हर साल आयोजित होने वाले इस फिल्म बाजार में Bihar को पहले से ही भाग लेना चाहिए था। बताते चले कि इस कार्यक्रम में Pankaj Tripathi का स्वागत कला संस्कृति और युवा विभाग की सचिव वंदना प्रेयसी के द्वारा किया गया। वैशाली सड़क हादसे ने दिखाया एक पिता का दर्द। रविवार को Bihar के वैशाली जिले में सड़क हादसे में कुल 12 लोगों की मौत हो गई। बता दें कि इसी हादसे में सेना के एक जवान ने भी अपने बेटे को खो दिया है, जिसके बाद उसने Bihar सरकार से गुहार लगाई है कि Bihar में पूरी तरह से शराबबंदी पर लगाम लगाया जाए या फिर शराब से छूट दे दिया जाए। इसके साथ ही उन्होंने सरकार से यह भी कहा कि वह Bihar के पुलिस वालों की संपत्ति की जांच करवाए कि शराबबंदी से पहले उनकी संपत्ति कितनी थी और अब कितनी हो गई है। उन्होंने कहा कि यह हादसा पुलिस की लापरवाही का नतीजा है। अगर पुलिस गश्ती में होती तो शराब पीकर ड्राइवर ट्रक चला रहा होता तो उसे पकड़ लिया जाता। इतनी घनी आबादी वाले इलाके में तेज रफ्तार से गाड़ी क्यों चल पाती। अवैध निर्माण कर बने घर पर चलेगा Bulldozer. एक बार फिर पटना में उन घरों पर Bulldozer चलेगा जो कि सरकारी जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा कर बनाए गए हैं। अब सरकार इस जमीन की वापसी प्रक्रिया में जुट गई है। बता दें कि इस बार सरकार नेहरू नगर में पानी टंकी के पास Bulldozer चलाने की तैयारी कर रही है। बीते दिन सोमवार को इस इलाके का जायजा लिया गया है और यह जानकारी दी गई है कि नेहरू नगर में पानी टंकी के पास करीब डेढ़ सौ से ज्यादा लोगों के द्वारा सरकारी जमीन पर अवैध तरीके से घर का निर्माण किया गया है। वहीं आज अवैध निर्माण करने वाले लोगों को रेड मार्किंग की जाएगी। इसके अलावा राजापुर पुल और बांसघाट के पास भी लोगों के द्वारा सरकारी जमीन पर अवैध तरीकों से जमीनों को कब्जे में रखा गया है। Bihar का एक ऐसा अफसर जो लेता था Google Pay से रिश्वत। Bihar की राजधानी पटना में एक ऐसा अफसर है जो Google Pay से रिश्वत के पैसे लिया करते थे। बता दें कि पटना जिले के संपतचक अंचल के अंचल अधिकारी यानी सीओ सरकारी दफ्तर के समांतर अपनी एक दफ्तर चलाते थे। जब इस मामले की जांच की गई तो यह पाया गया कि इनके कार्यालय में डाटा एंट्री ऑपरेटर मोबाइल पर Google Pay से पैसा आने के बाद जमीन का दाखिल खारिज और परिमार्जन किया जाता था। वहीं जिन आवेदकों के कागजात में कोई गड़बड़ी नहीं होती थी, उनकी रिपोर्ट राजस्व कर्मचारी के पास भेज दी जाती थी। जानकारी के लिए बता दें कि आठ दलालों के माध्यम से Google Pay से घूस की रकम लेकर दाखिल खारिज का काम चलता था। Bihar की बारह से अधिक ट्रेनें तीन महीने तक हुई रद्द। Bihar में बढ़ती ठंड और कोहरे को देखते हुए रेलवे के द्वारा कुछ ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है, तो वहीं कुछ के परिचालन के दिनों में कमी भी कर दी गई है। बता दें कि ये सभी ट्रेनें एक दिसंबर से 28 फरवरी तक रद्द रहेंगी। वहीं जिन ट्रेनों को रद्द किया गया है उनमें Ambala Barauni Harihar express, Barauni Ambala Harihar express, Anand Vihar Sitamarhi Lichchhavi express, Sitamarhi Anand Vihar Lichchhavi express, Amritsar Jaynagar Shaheed express, Jaynagar Amritsar Shaheed express, Dibrugarh Chandigarh express, Chandigarh Dibrugarh express, Kamakhya Anand Vihar express, Anand Vihar Kamakhya express, Amritsar Banmankhi Janseva express और बनमनखी अमृतसर जनसेवा एक्सप्रेस शामिल है। 50 लाख छात्राओं को Bihar सरकार की सौगात। महिला विकास निगम के द्वारा Bihar के शहरी क्षेत्र में स्थित सभी मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक कन्या विद्यालयों में सैनिटरी पैड व डिस्पोजल मशीनें लगाई जा रही हैं। वहीं इसके अलावा पाँच सौ चौंतीस कस्तूरबा विद्यालयों, सभी जिलों के जिलाधिकारी कार्यालय, पुलिस लाइन और सचिवालय के सभी विभागों के महिला शौचालयों में भी ये मशीनें लगाई जाएंगी। इसके लिए राज्य भर के शिक्षा विभाग, अल्पसंख्यक विभाग समेत कई विभाग की महिला कर्मियों को मास्टर ट्रेनर बनाया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि इससे राज्य भर के करीब पचास लाख छात्राओं को फायदा मिलेगा। बताते चले कि किशोरी स्वास्थ्य योजना के तहत स्कूली छात्राओं को हर साल तीन सौ रुपए सैनिटरी पैड के लिए दिए जाते हैं। भोजपुरी अभिनेत्री Akshara singh को ढूंढने Mumbai पहुंची पुलिस। एक तरफ जहां वैशाली जिले की लालगंज पुलिस भोजपुरी अभिनेत्री Akshara singh को ढूंढने के लिए Mumbai पहुंची, तो वहीं दूसरी ओर बीते दिन Akshara singh ने हाजीपुर कोर्ट में खुद को सरेंडर कर दिया, जिसके बाद सुनवाई करते हुए कोर्ट के द्वारा Akshara singh को नियमित जमानत दे दी गई है। दरअसल यह मामला तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का है, जब लालगंज के पूर्व विधायक मुन्ना शुक्ला के पुत्र का उपनयन संस्कार था, जहां Akshara singh अपने एक कार्यक्रम के लिए पहुंची थी। वहीं इस कार्यक्रम में किए गए फायरिंग का एक वीडियो वायरल हो गया था, जिसके बाद मुन्ना शुक्ला, उनकी पत्नी पूर्व विधायक अनु शुक्ला, बॉडीगार्ड और भोजपुरी फिल्म एक्ट्रेस Akshara singh पर लालगंज के थानाध्यक्ष के द्वारा प्राथमिकी दर्ज की गई थी।
पटना के लोगों को अगले माह से मिलेगी 5G की सुविधा। अब जल्द ही Bihar की राजधानी पटना को भी 5G की सुविधा मिलने वाली है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार पटना के लोगों को दिसंबर के महीने से 5G की सुविधा उपलब्ध करवा दी जाएगी। वहीं गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर और पूर्णिया में 5G की सुविधा नए साल यानी कि 2023 के शुरुआती महीने में दे दी जाएगी। इसके लिए रिलायंस जियो की ओर से तैयारियां की जा रही है। Bihar में सभी लोगों को 5G की सुविधा मिल सके, इसके लिए दूरसंचार मंत्रालय और राज्य सरकार मिलकर काम कर रही है और सभी मोबाइल टावर को फाइबर से जोड़ने का काम भी कर रही है। बता दें कि 5G सेवा शुरू होने के बाद ग्राहकों को जियो welcome offer आमंत्रण मिलना भी शुरू हो जाएगा। कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव में तेरह प्रत्याशियों के बीच मुकाबला। कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव से नाम वापसी की आखिरी तारीख 21 नवंबर तक निर्धारित की गई थी, जिसके बाद अब मैदान में 21 प्रत्याशियों में से केवल 13 प्रत्याशी बचे हैं, जिनके बीच चुनाव का यह मुकाबला होगा। बता दें कि 21 प्रत्याशियों में से 8 प्रत्याशी ऐसे थे जिनका स्क्रूटनी के दौरान पर्चा खारिज कर दिया गया था। ऐसे में अब उम्मीद की जा रही है कि भाजपा और जदयू के बीच कड़ी टक्कर हो सकती है। बताते चले कि कुढ़नी विधानसभा सीट से भाजपा की ओर से केदार प्रसाद गुप्ता को मैदान में उतारा गया है, तो वहीं जदयू की ओर से मनोज कुमार सिंह मैदान में उतरे हैं। जानकारी के लिए बता दें कि यह उपचुनाव 5 दिसंबर को होने वाला है, जिनमें कुल तीन दशमलव ग्यारह लाख मतदाता वोट देंगे। नीतीश सरकार को बीजेपी का अल्टीमेटम। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने नीतीश सरकार को चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान की सरकार युवाओं को नौकरी देने में फिसड्डी है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि 13 दिसंबर को भाजपा सदन में रोजगार के मुद्दे पर मांग करेगी और अगर 13 दिसंबर से पहले नौकरी नहीं दी गई तो भाजपा सदन को नहीं चलने देगी। जानकारी के लिए बता दें कि Bihar विधानमंडल का शीतकालीन सत्र 13 दिसंबर से शुरू हो रहा है, जो 19 नवंबर तक चलेगा और इस सत्र को संबोधित विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाएगा। वहीं अब यह उम्मीद की जा रही है कि इस बार सत्र में हंगामे हो सकते हैं। अब पेंशनरों पूरी तरह फ्री में बनवा सकते हैं जीवन प्रमाण पत्र। अब पेंशनरों को जीवन प्रमाण पत्र बनवाने में किसी प्रकार की दिक्कत न हो, इसलिए डाक विभाग की ओर से डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें कि डाक विभाग भारत सरकार, Bihar सरकार के साथ ही सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों से सेवानिवृत्त सभी कर्मचारी अधिकारियों का जीवन प्रमाण पत्र बना रहा है और अगर जीवन प्रमाण पत्र डाकघर से बनवाए जाते हैं तो उसके लिए कोई शुल्क राशि नहीं देनी होती। वहीं अगर घर बैठे जीवन प्रमाण पत्र बनवाए जाते हैं तो उसके लिए शुल्क देनी होती है। बताते चले कि डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र पीपीओ नंबर, आधार कार्ड और अंगूठे के निशान के जरिए बनाए जाते हैं। पेंशनर अपने जीवन प्रमाण पत्र को डाउनलोड भी कर सकते हैं, जिसके लिए उन्हें सत्तर रुपए शुल्क की भुगतान करनी होगी। Suryakumar Yadav ने बताया अपनी बेहतरीन फॉर्म का राज।
भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज Suryakumar Yadav ने अपनी बेहतरीन फॉर्म का राज खोल दिया है। उन्होंने बता दिया है कि वे इतनी अच्छी बल्लेबाजी क्यों कर रहे हैं और इसके पीछे का क्या राज है। दरअसल Suryakumar Yadav ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल का जवाब देते हुए कहा कि मैं सिर्फ एक जोन में रखने की कोशिश करता हूं। मेरी पत्नी टूर और सीरीज के दौरान मेरे साथ रहती है और छुट्टी के दिनों में मैं उनके साथ वक्त बिताता हूँ। साथ ही जिस दिन मैच नहीं होता मैं उनके साथ बाहर जाता हूँ। इसके अलावा मैं अपने माता पिता से बात करता रहता हूँ। वो क्रिकेट पर कभी चर्चा नहीं करते, लेकिन वो मुझे तनाव मुक्त रखते हैं, साथ ही मुझे जीवन से जोड़े रखते हैं। मेरा ये रूटीन मुझे मदद करती है और मेरी फॉर्म का यही राज है। Shilpi Raj ने लिखा suicide post. बीते दिन भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की फेमस सिंगर Shilpi Raj ने सोशल मीडिया पर अपनी मां के लिए एक ऐसा पोस्ट लिखा है जिसे पढ़कर उनके फैंस काफी हैरान हो गए हैं। बता दें कि Shilpi Raj ने अपना यह निराशाजनक पोस्ट अपनी मां के नाम से लिखा है, जिसमें वो कहती हैं कि कोई भी काम मैं अच्छे से नहीं कर पाई, न पढ़ाई न संगीत। मैं क्या थी और क्या बन गई हूँ। सच कहूँ तो मैं आज एक कठपुतली बन गई हूँ जो कि मुझे समझ नहीं आता कि मैं क्या करूँ। माँ एक तुम ही हो जो मुझे रोकी हो, लेकिन अब मन करता है कि इस दुनिया में रहने का माफ करना। Shilpi Raj के इस पोस्ट को पढ़कर ऐसा लगता है कि वे अपने जीवन से परेशान हो गई हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए लीटर है। पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए है। वहीं गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और प्रति लीटर और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर में बिक रहा है। अररिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव दो सात रुपए प्रति लीटर और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर की दर से बिक रहे हैं। राज्य में सबसे ज्यादा जिस जिले में पेट्रोल डीजल की कीमत निर्धारित की गई है वह जिला किशनगंज है, जहां पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर दर तय की गई है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शंकर मुखिया, उमेश ऋषिदेव, के के सिन्हा, सचिन कुमार, लाल बाबू, अनवर करीम खान, मुतुर रंगीला, कुलदीप कुमार, बाबूलाल मरांडी, कविता कुमारी, मोहम्मद नौशद राजा, मोहम्मद अबू बकर, धीरेन्द्र कुमार ऋषिदेव, भान प्रकाश मौर्य। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Kudhani उपचुनाव में किस पार्टी की जीत हो सकती है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।